पितृपक्ष की शुरुआत 17 सितंबर से हो रही है और इसमें कुछ ऐसे संकेत मिलते हैं जिससे यह पता चलता है कि आपके पूर्वज आपसे प्रसन्न हैं और आपके जीवन के दुख जल्द ही दूर होने वाले हैं। ऐसा माना जाता है कि पितृपक्ष में पूर्वज एक बार फिर से धरती पर आते हैं। इस कारण ऐसे समय में पितरों की शांति और मुक्ति के लिए तर्पण किया जाता है। पितृपक्ष से कई धार्मिक मान्यताएं भी जुड़ी हुई हैं। इन मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष में कुछ ऐसे संकेत दिखाई देते हैं जिनसे पता चलता है कि आपके पूर्वज आपसे बेहद खुश हैं और आपकी तरक्की होने वाली है। गया मंत्रालय वैदिक पाठशाला के पंडित राजा आचार्य बताते हैं कि पितृपक्ष में कुछ संकेत ऐसे दिखते हैं जिससे पता चलता है कि हमारे पितर प्रसन्न हैं। जैसे घर में खुशहाली रहती है, घर में कुछ न कुछ देवता संबंधित मंगल कार्य होते रहते हैं। घर में पहले विवाद रहता था लेकिन अब खुश दिखने लगे हैं, तो यह संकेत है कि पितर प्रसन्न हैं। कई बार पितर पुनर्जन्म लेकर अपने ही संतान के रूप में घर में आ जाते हैं। इस दौरान आपके घर में किसी बच्चे का जन्म होता है तो यह समझे कि आपके पितर प्रसन्न हैं। पितृपक्ष में इस घटना को भी बेहद विशेष माना जाता है कि अगर कोई जानवर जैसे गाय, कुत्ता, बिल्ली, बकरी, भैंस आदि आकर अगर आपका रखा हुआ भोजन सप्रेम ग्रहण करके वहां से चला जाता है तो यह भी एक शुभ संकेत है कि आपके पितरों का आशीर्वाद आप पर बना हुआ है और आप जीवन में तरक्की की ओर अग्रसर हो रहे हैं। गया से local18 के लिए कुंदन कुमार।
पितृ प्रसन्न है, इसका संकेत ये दिखता है कि घर में निरंतर रूप में कुछ न कुछ देवता संबंधित मंगल कार्य होते रहते हैं। जब घर में मंगल कार्य हो रहे हैं, इसका संकेत है कि वो पितृ प्रसन्न हैं। घर में हमेशा जो पहले विवाद रहता था, अप्रसन्न दिखते थे लोग, वो प्रसन्न दिख रहे हैं, इसका मतलब वो पितृ प्रसन्न हैं। क्योंकि पितृ कई बारी पुनः जन्म लेकर के कुछ अपने ही संतान के रूप में आपके पास आ जाते हैं कि उनके कुछ बचे हुए कुछ जीवन होंगे, वो पुनः जीने के लिए वो आते हैं। अगर उस अवस्था में आपके यहाँ ऐसा कुछ मंगल कार्य होता है, कुछ संतानों का जन्म होता है और बड़ा आनंदित घर में माहौल होता है, तो आप ये समझिए कि आपके पितृ प्रसन्न हैं।